अयोध्या में 22 जनवरी को होने वाले प्राण प्रतिष्ठा समारोह को लेकर विशेष तैयारी की गई है। हनुमान सेतु और हनुमंत धाम समेत कई मंदिरों में दिखाया जाएगा लाइव प्रसारण। देखिए दूरदर्शन संवाददाता दुर्गा शर्मा की ये रिपोर्ट।
देश राममय है और सभी को इंतजार है 22 जनवरी का, जब अयोध्या में अपने भव्य और दिव्य मंदिर में श्री रामलला विराजमान होंगे। इसको लेकर यहाँ लखनऊ के मंदिरों में भी विशेष प्रबंध किए गए हैं। हम इस समय लखनऊ के हनुमंत धाम में हैं और यहाँ पर 22 जनवरी को एक विशेष तरीके से यहाँ पर पूजा अर्चना होगी, राम दरबार सजाया जाएगा और पूरे मंदिर को फूलों से सजाया जाएगा। साथ ही अयोध्या में जो प्राण प्रतिष्ठा समारोह होगा उसका लाइव प्रसारण भी यहाँ पर देखा जाएगा। हमारे साथ हनुमंत धाम के महंत राम सेवक दास जी मौजूद हैं। महंत जी, ये जो 22 जनवरी का एक अभूतपूर्व क्षण आने वाला है, तो क्या भावनाएं हैं आपकी?
देखिए, हम लोग तो हमारे पूर्वज और हम लोग तो 500 बरस से बराबर प्रयत्न कर रहे थे कि ये जो जन्मभूमि का मंदिर है भगवान राम का, ये सुंदर से सुंदर बने और प्रयास करते करते आज वो घड़ी आ गई है जो सबके सामने है। अब मंदिर भी बन गया है, प्राण प्रतिष्ठा भी होने वाली है 22 तारीख को। तो ये पूरे देश के लिए, पूरे समाज के लिए और बल्कि विश्व के लिए भी एक शांति का विषय है। और भगवान ने जो है सबसे राम की जो है मर्यादा सबसे सर्वश्रेष्ठ मानी गई है। सारे जो करीब पाँच हजार मंदिर हैं लखनऊ में, सारे मंदिरों की सजावट होगी। एक दूसरे के संपर्क में है हम लोग। मंदिरों का बहुत सुंदर ढंग से फूल से और लाइट से और दिया से सब सजाए जाएंगे और लगातार प्रातःकाल छः बजे से मंदिर का कार्यक्रम शुरू हो जाएंगे। छः बजे भगवान का ये जो राम दरबार है, इनका स्नान कराया जाएगा, वस्त्र बदले जाएंगे। जो नियम है, पद्धति है, वो पूरी पद्धति पूरा करके आठ बजे आरती होगी। आठ बजे आरती के बाद में सुंदरकांड का पाठ सुनाया जाएगा। इसके बाद में हनुमान चालीसा का पाठ सुनाया जाएगा। इसके बाद में हवन होगा। हवन के बाद में भंडारे का कार्यक्रम है और राम धुनी बराबर दस बजे रात तक चलती रहेगी।
अयोध्या में 22 जनवरी का सबको इंतजार है और लखनऊ के मंदिरों में विशेष तरह से तैयारी की गई है। आपने सुना हनुमंत धाम के महंत को, जिन्होंने बताया कि 22 जनवरी को सुबह 6 बजे से ही मंदिर में विशेष अनुष्ठान शुरू हो जाएंगे। लगातार राम धुन बजती रहेगी और यहाँ भक्तों के लिए भी विशेष प्रबंध किए गए हैं। लखनऊ में कैमरा पर्सन विशाल सोनकर के साथ दुर्गा शर्मा, DD News.